Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, Bihar police exam 2023 यानी कि Bihar Police भर्ती इक्कीस सौ इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट पे जो जॉब नोटिफिकेशन निकला है तो इसका क्लास स्टार्ट हो चुका है। देखिए, सबसे पहले हम आपको इसका एग्जाम पैटर्न बता दें कि 100 क्वेश्चन रहेंगे, 100 नंबर के पूछे जाएंगे, जिसमें कि 50 क्वेश्चन रहेंगे जो कि हिंदी, इंग्लिश, सामान्य जागरूकता और करेंट अफेयर से पूछे जाएंगे, और 50 नंबर रहेंगे जो कि भौतिक, रसायन, जीव विज्ञान, इतिहास, राजनीतिक विज्ञान, भूगोल, गणित, अर्थशास्त्र या किन्हीं दो विषय की वैकल्पिक विषय चुने, यानी इनमें से आपको 50-50 पूछे जाएंगे। ओके, तो ये तो हो गया, जैसे रहेंगे सब एक साथ ही, एक से लेके हंड्रेड तक, ये नहीं कि पार्ट वाइज अलग डिवाइड रहेगा, ऐसा नहीं है। ऑफलाइन पेपर है, ऑफलाइन पेपर है तो आपको क्वेश्चन मिलेगा और वहाँ पे आपको पेन से जो ऑब्जेक्टिव का घसना रहता है वो आपको वन से लेके हंड्रेड तक ए, मतलब एक ही साथ क्वेश्चन रहेंगे, ये नहीं कि पार्ट वाइज करके अलग-अलग रहेंगे। ओके, तो चलिए आज हम उसी का जो पिछला क्वेश्चन पूछा गया था, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, वो देखने वाले हैं। तो उसमें क्या है कि इक्कीस तीन दो हज़ार इक्कीस को देखिए, इक्कीस तारीख को एग्जाम हुआ था, उसके बाद शायद ए, ए, ये कब मार्च में हुआ था 2021 में, तो इसमें भी दो दिन हुआ था, 21 और शायद 27 को एक हुआ था, तो आ, ए, दूसरा डेट याद नहीं है, लेकिन एक है जो 21 को हुआ था, जो कि प्रथम पाली और सेकेंड पाली में चला था। तो हम लोग आज फर्स्ट पाली का क्वेश्चन देखने वाले हैं और इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो चलिए खुशी खुशी स्टार्ट करते हैं। एग्जाम पैटर्न समझ गए कि देखिए दो घंटे का प्रश्न पत्र, यानी कि दो घंटे का होगा, सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक, एक क्वेश्चन एक अंक के रहेंगे, यानी कि सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स के पूछे जाएंगे। ओके, और टोटल पोस्ट अभी कितना, सबसे ज़्यादा जो इतिहास है इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट अभी तक का Bihar Police में सबसे बड़ा वैकेंसी है। ओके, तो चलिए खुशी खुशी स्टार्ट करते हैं क्लास। तो क्लास क्या है, तंजौर जो वन से लेके हंड्रेड तक हम लोग देखने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। तंजौर के तंजौर के रा, रा, राज रा, राजेश्वरम शिव मंदिर, राजेश्वर रा, राज राजेश्वर शिव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो ए में क्या बोला है राजराव प्रथम, बी क्या बोला है राजेंद्र प्रथम, सी क्या बोला है विजयालय, और डी क्या बोला है आदित्य प्रथम। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा, ए फॉर आगरा, यानी कि राज राजराम प्रथम होगा। क्या हो जाएगा, राजराम प्रथम हो जाएगा। चलिए इसके बारे में हम लोग थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं क्या है। देखिए, बृहदी बृहदीश्वर मंदिर या राज, देखिए इसी का नाम क्या है, बृहदीश्वर मंदिर, ओके, या राजराजेश्वरम मंदिर तमिलनाडु के तंजौर में स्थित एक हिंदू मंदिर है। कौन सा हिंदू मंदिर है? इसका निर्माण 1003 से 1010 ईस्वी के बीच में चोल शासक प्रथम राजा राजराम चोल के से, चोल ने करवाया था। देखिए यहाँ पे आपका जो ईस्वी है ये कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं, क्योंकि ईस्वी में कंफ्यूजन रहता है, बहुत सारे इतिहासकार होते हैं ना, वो ईस्वी में कंफ्यूजन क्रिएट कर देते हैं। लेकिन आपसे ये जरूर पूछा जाएगा कि ये राज राजेश्वर, राजराजेश्वरम जो मंदिर है ये कहाँ पे है, तो तमिलनाडु के तंजौर में स्थित एक हिंदू मंदिर है। उसके बाद ये पूछा जाएगा किस शासन, शासक ने इसे बनवाया था, तो चोल शासक ने बनवाया था। उसके बाद ये भी पूछ सकता है कि रामराज किसने बनवाया था, तो रामराज चोल ने बनवाया था। तो देख रहे हैं एक पॉइंट से कितने सारे क्वेश्चन का आंसर मिल रहा है। तो ऐसे पढ़िए ताकि मतलब ये नहीं कि हम आए और 10 मिनट के अंदर एक से लेके 100 तक क्वेश्चन करवा के चले गए केवल आंसर बता के, ऐसा नहीं है। आप एक क्वेश्चन को पोस्टमार्टम कीजिए ताकि उससे जो भी क्वेश्चन आएगा ना वो आप इजीली बना दीजिएगा। उसके बाद देखिए और क्या है पॉइंट, यह मंदिर द्रविड़ वास्तुकला का बेमिसाल उदाहरण है। ये भी क्वेश्चन आंसर हो सकता है। जो द्रविड़ वास्तु, वास्तुमाला का बेमिसाल उदाहरण कौन सा मंदिर है, तो कौन सा, राज राजेश्वरम तमिलनाडु के तंजौर में जो हिंदू मंदिर है उसको हम लोग बोलते हैं। विश्व में यह पहला एकमात्र मंदिर है जो ग्रेनाइट चट्टान द्वारा निर्मित है। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकता है। देख रहे हैं कैसे क्वेश्चन को तोड़ा जा रहा है, यानी कि देखिए विश्व में यह पहला एकमात्र मंदिर है जो कि ग्रेनाइट चट्टान द्वारा निर्मित किया गया है। तो सीधा पूछा जाएगा कि विश्व और विश्व की बात है तो क्वेश्चन बनना तय है यहाँ से। तो पूछा जाएगा विश्व में कौन सा एक पहला मंदिर है जो कि यह पहला और एकमात्र, पहला भी है और एकमात्र भी है जो कि ग्रेटा, ग्रेनाइट चट्टान से बना है, तो कौन सा है, राजराजेश्वरम या बृहदीश्वरम मंदिर। ओके, तो ध्यान रखिएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर ए हो जाएगा, जो कि क्वेश्चन पूछा था किस चोल वंश के शासक ने करवाया था, तो राजराम प्रथम ने। उसके बाद वह लक्षण जिन पर पांच जगत वर्गीकरण आधारित है, तो ए क्या बोला है, कोशिका भित्ति एवं कोशिका झिल्ली। बी क्या बोला है, कोशिका भित्ति केंद्रक झिल्ली एवं पोषक की विधि। सी क्या बोला है, कोशिका भित्ति पोषक की विधि एवं उत्सर्जन के प्रकार। डी क्या बोला है, कोशिका झिल्ली एवं केंद्रक झिल्ली एवं प्रजनन के विधि। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा बी, कोशिका भित्ति केंद्रक झिल्ली एवं पोषक के विधि। यह वह लक्षण है जिसपे पांच जगत वर्गीकरण आधारित है। चलिए इसके बारे में हम लोग डिटेल में देख लेते हैं। देखिए जीव विज्ञान शाखा के अंतर्गत पांच, क्या पांच जगत का वर्गीकरण निम्न आधार पर किया गया। वो निम्न आधार कौन कौन सी है, कोशिका संरचना है, शरीर संगठन है, पोषण व प्रजनन की विधि है एवं फाइलोजेनेटिक संबंध है। ओके, और उसके बाद ये देखिए इन संदर्भ में बी सही होगा, क्योंकि कोशिका भित्ति, केंद्रक व झिल्ली तथा पोषक, घोषक नहीं है, पोषक यहाँ पे सही कर लीजिएगा, पोषक, पोषक की विधि के आधार पर पांच जगत को वर्गीकृत किया गया। किसके, किसके आधार पे? कोशिका भित्ति, केंद्रक व झिल्ली तथा पोषक के विधि के आधार पर। ओके, तो इसलिए ये कहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ऑप्शन में, तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ओके, तो इसका आंसर बी हो जाएगा, ए नहीं होगा क्योंकि इसमें पोषक का विधि नहीं दिया गया है, इसमें है तो बी हो जाएगा। इसमें उत्सर्जन का प्रकार है जो कि नहीं है, इस, इसके आधार पर पांच, ए, ए, पांच जगत वर्गीकरण नहीं किया गया है। तो चलिए अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, question number three. Question number three क्या है? Y is equal to tan inverse x plus tan inverse one by x, तब d y upon d x equal to what. ये क्या है तो देखते हैं क्या है। देखिए ये त्रिकोणमिति का फार्मूला बेस क्वेश्चन है, तो ये tan inverse x plus tan inverse y, यहाँ x के जगह x ही है और y के जगह वन बाई एक्स है, तो इसका फार्मूला आप त्रिकोणमिति जब देखिए फार्मूला रट समझ के और रट के दोनों जाना है, ये नहीं कि केवल रट के चले जाना है, तब जाके त्रिकोणमिति का जो क्वेश्चन आएगा ना यूं हवा में उड़ा दीजिएगा। और Study with Crazy Guru का बेसिक फंडा है information plus education equal to selection. Information time to time देना, क्योंकि इन्फॉर्मेशन के विदाउट आपको एग्जाम सही वे में नहीं दे सकते हैं, एजुकेशन के विदाउट आप क्या एग्जाम क्लियर नहीं कर सकते, तो दोनों अगर साथ में मिलेगा तो आपका सिलेक्शन कोई रोक देगा क्या, इक्वल टू एस कोई रोक देगा नहीं ना। तो चलिए हम लोग देखिए, और यहाँ सब्जेक्ट वाइज भी, ये तो प्रैक्टिस सेट है, सब्जेक्ट वाइज भी आपको पढ़ाया जाएगा। जैसे कैसे सब्जेक्ट वाइज आपको इस तरह पढ़ाया जाएगा कि इंग्लिश का अलग से क्लास आएगा, हिंदी का अलग से आएगा, सामान्य जागरूकता से अलग से आएगा, करंट अफेयर से अलग से आएगा। उसके बाद यहाँ भौतिक, रसायन, जीव विज्ञान, इतिहास, राजनीतिक विज्ञान, भूगोल, गणित, अर्थशास्त्र है, तो ये सब का सेपरेट क्लास लाया जाएगा। तो बस हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी जोड़िए कि यहाँ से आपको क्लास करवाया जा रहा है, और क्लास करके जाइएगा ना तब जाको जाके आपको लास्ट मोमेंट में क्या देखने को मिलेगा वो मतलब बाद में बताएंगे। ओके, क्योंकि विदाउट पढ़े हुए, बिना पढ़े हुए कुछ होने वाला नहीं है, कुछ ना कुछ आपको पढ़ना पड़ेगा ही। तो चलिए देखते हैं, y equal to tan inverse x plus tan inverse one by x है, तो tan inverse x plus tan inverse y और इसका जो डी वाई अपन डिफ्रेंशिएट है, डिफरेंशियल है, जो d y upon d x यानी कि एक्स के सापेक्ष में इसका क्या डिफ्रेंशिएट क्या होगा। तो सबसे पहले इसको हम लोग एक फॉर्मेट में तैयार कर लेते हैं। तो क्या है देखिए, tan inverse x plus tan inverse y अगर दिया रहे तो इसका फॉर्मूला होता है tan inverse x plus y और divided by one minus x into y. तो ये होता है। तो यहाँ पे एक्स प्लस वाई यानी कि एक्स एक्स है तो एक्स आ plus y one by x हो गया into one minus x y, तो one minus x I into one by x हो गया। ओके, तो देखिए यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा कि ये देखिए एक्स से एक्स कैंसिल, एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे वन माइनस वन यानी कि ये टोटल आ डिवाइडेड बाई जीरो। अगर किसी के नीचे जीरो आ जाए, ये भी मैथ का इंपॉर्टेंट है, नाइन्थ क्लास में ही आप पढ़े थे, सेवेंथ और नाइन्थ में, अगर कोई भी चीज़ के अगर नीचे बट्टा के नीचे भिन्न के नीचे अगर जीरो आ जाए तो वो इन्फिनिटी हो जाता है। ओके, तो इन्फिनिटी हो गया, तो टेन इनवर्स इन्फिनिटी, तो इन्फिनिटी का क्या मतलब किसका मान है, तो tan pi by two, pi यानी कि नब्बे डिग्री और डिवाइडेड टेन पैंतालीस का मान कितना होता है, न-, क्या होता है, ए, ये, ए, इन, ए, ये इन्फिनिटी होता है, पैंतालीस में इन्फिनिटी होता है ना। तो ये सब टेबल आपको रटवाया जाएगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो tan inverse tan pi by two, तो यहाँ पे देखिए टेन इनवर्स है, तो इनवर्स यानी कि ये नीचे चला जाएगा, इनवर्स हटेगा, डिवाइडेड बाई टेन हो जाएगा, तो टेन से टेन गायब यानी कि पाई बाई टू, तो पाई बाई टू ये कांस्टेंट आ गया, तो ये y इक्वल टू क्या आ जाएगा, y equal to pi by two आ जाएगा। तो y d y upon d x, अगर d y upon d x यहाँ पाई बाई टू में कोई x है नहीं ना, तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी, यानी कि जीरो सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। निम्नलिखित में से मैथिली शरण गुप्त की रचना नहीं है, ध्यान रखना है, है या नहीं है ये पूछा है। जो स्टूडेंट है ना वो कंफ्यूजन में चले जाते हैं इसमें कि है या नहीं, सीधा देख लेंगे कि रचना है, साकेत है ही, भरत भारती है, भारत भारती है ही, पंचवटी, और देखेंगे साकेत और ए मार के और आगे बढ़ जाएंगे, ऐसे नहीं, और वो बी सी डी नहीं देखेंगे, आपको सब कुछ देखना है, क्वेश्चन सही से देखना है, नहीं है तो नहीं है तो देखिए सबसे पहले इसके बारे में इसका आंसर तो सी हो जाएगा, पथिक हो जाएगा। कैसे तो वो देखते हैं हम लोग। देखिए राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त हिंदी के प्रसिद्ध कवि थे, जो राष्ट्रकवि है ये क्यों राष्ट्रकवि है, क्योंकि उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार ने उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया। राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त की जयंती प्रतिवर्ष तीन अगस्त को कवि दिवस के रूप में मनाई जाती है। किस रूप में मनाई जाती है? कवि दिवस के रूप में मनाई जाती है। और कब? तीन अगस्त। आज कौन सा दिन है? आज है तीन अगस्त, तीन अगस्त दो हज़ार तेईस है। तो आज के दिन ही इनका जयंती मनाया जाता है, राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त का। ओके, तो ध्यान रखिएगा कितना, और इसी डेट से आज का, आज से प्रैक्टिस सेट स्टार्ट हो गया है और ये रेगुलर चलेगा बिना किसी ब्रेक के। ओके, तो चलिए उसके बाद क्या है, इनका जो प-, प्रमुख रचित प्रसिद्ध कृतियाँ है वो कौन कौन सा है देखते हैं। जयद्रथ वध है, भारत भारती है, पंचवटी द्वापर है, जय भारत है, विष्णु प्रिया है तथा साकेत मैथिली शरण गुप्त द्वारा जो रचित साकेत है, ये मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित प्रसिद्ध कृतियाँ है। तो इसमें आपको कहीं पे पथिक दिख रहा है क्या? तो पथिक साकेत भी दिख रहा है, भारत भारती भी दिख रहा है, पंचवटी भी दिख रहा है, यानी इसका आंसर सी होगा। क्यों? क्योंकि इसमें रचना नहीं है, पथिक है जो कि इनका रचना नहीं है। तो चलिए अगला अगला क्वेश्चन देखते हैं। बिहार राज्य में इसका आंसर सी हो जाएगा। बिहार राज्य में वर्ष 2017-18 में कुल कृषि साख प्रवाह की प्राप्ति इसके लक्ष्य की तुलना में कितनी थी? तो कितनी थी? इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर डी हो जाएगा, 76 परसेंट। तो देखते हैं क्या है। देखिए, बिहार राज्य में वर्ष 2017-18 में कुल कृषि साख प्रभाव की प्राप्ति इसके लक्ष्य की तुलना में छिहत्तर परसेंट थी। कितना? 76 परसेंट थी। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है? कायांतरित चट्टानों में पतरन की क्रिया से अभिप्राय है। क्या है? देखिए, ए में बोलता है चट्टानों में रासायनिक क्रियाओं के कारण नए यौगिक यौगिकों का निर्माण होना। बी क्या बोला है? कुल कुछ शैलों के कणों या खनिजों के सतह या रेखाओं के रूप में व्यवस्थित हो जाना। सी क्या बोला है? अपक्षय के कारण चट्टानी परतों का हट जाना। और डी क्या बोला है? अप अपर अपरदन के कारण चट्टानी परतों का हट जाना। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। बी क्यों हो जाएगा? देखिए, सबसे पहले इसके बारे में हम कुछ जानकारी ले लेते हैं। पृथ्वी के सतह के कठोर भाग को चट्टान या शैल कहते हैं। पृथ्वी के जो ऊपर सतह जिस पे हम लोग बैठे हैं ना, अभी हम लोग खड़े हैं, चलते हैं, रोड बनता है, जो भी होता है, तो इसको इसको हम लोग क्या बोलते हैं? शैल कहते हैं। इसे उत्पत्ति के आधार पर तीन प्रकार में बांटा गया है। उत्पत्ति के आधार पर तो कौन कौन सा है? आग्नेय है, अवसादी है एवं कायांतरित है। तो यही के यही के बारे में पूछा गया है ना। देखिए, है ना, कायांत कायांतरित है ना, चट्टान के बारे में पूछा गया है। तो क्या हो जाएगा इसके? देखिए, ताप, ताप यानी कि टेम्परेचर, दाब, प्रेशर एवं रासायनिक क्रियाएं, केमिकल रिएक्शन के कारण अग्नेय एवं अवसादी चट्टानों के रूप में बदलता है। अग्नेय एवं अग्नेय एवं अवसादी है जो कि चट्टान के रूप में बदलता है। कि किसके कारण? टेम्परेचर के कारण, प्रेशर के कारण और केमिकल रिएक्शन के कारण, जिसे रूपांतरित का रूपांतरित या कायांतरित चट्टान कहा जाता है। क्या कायांतरित चट्टान किसे कहा जाता है? तो देखिए, ताप ताप जो टेम्परेचर, प्रेशर और केमिकल रिएक्शन के कारण है जो आग्नेय एवं अवसादी चट्टान है, अवसादी चट्टान के रूप में बदलता है, तो उससे ही हम लोग रूपांतरित या कायांतरित चट्टान कहते हैं। शैलों में कणों या खजीन खनिजों के का सतह या रेखाओं के रूप में परिवर्तन हो होना पटरन का क्रिया क्रिया कहलाता है। क्या पटरन का क्रिया क्या कहलाता है? शैलों के कणों या खनिजों के, खनिजों का सतहों या रेखाओं के रूप में परिवर्तन होना पटरन का क्रिया कहलाता है। कायांतरित शैल के उदाहरण नीस होता है, शिष्ट होता है, संगमरमर होता है। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। ओके, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। कुछ शैलों के कणों व खनिजों के सतह या रेखाओं के रूप में व्यवस्थित हो जाना ही कायांतरित चट्टानों का पटरन का क्रिया से अभी पढ़ रहा है। ओके, तो ये दोनों लिंक है और ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए, किस घटना में किस घटना ने अमेरिका को द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल कर दिया? तो कौन सा घटना था? देखिए, अमेरिका था जो पहले द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल नहीं था, लेकिन एक ऐसा घटना हुआ जिसके कारण द्वितीय विश्व युद्ध में उससे मजबूरी बस शामिल होना पड़ा, और जो लास्ट में पर एटम बम गिराया गया था वो अमेरिका द्वारा ही गिराया गया था। ओके, तो देखिए देखते हैं, धुरी राष्ट्रों की असफलता, तो ये नहीं होगा। यहूदियों का नरसंहार, या यहाँ से भी अमेरिका को ठोस नहीं पहुंचा था, ठेस नहीं पहुंचा था। इसके बाद देखिए, पर्ल हार, हार, हार्बर पर जापानी सैनिक हमला, ये इंपॉर्टेंट है। यही कारण है कि अमेरिका है जो कि द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल हो गया। राष्ट्र संघ की असफलता, इससे भी कोई मतलब नहीं। सी, अब ये रीजन क्या है तो ये हम लोग देखते हैं। देखिए, अमेरिका ने सीधे द्वितीय विश्व युद्ध में प्रवेश नहीं किया था, तो कब किया था? देखिए, 7 दिसंबर 1941 को जापा, जापानी बम वर्षकों, यानी कि बम वर्षकों किसने बोलते हैं, जो बम बरसाने वाले होते हैं, ने हवाई में पर्ल हार, हार्बर में अमेरिका के नौ सैनिक अड्डे पर हमला किया, नौ सैनिक हमले पे। ओके, जिसके परिणाम स्वरूप इसमें अमेरिका के 188 विमान और 2000 से अधिक सैनिक मारे गए। अगर मान लीजिए कोई भी देश के साथ 188 प्लस विमान, उससे भी ज़्यादा खतरनाक 2000 प्लस सैनिक मारे गए, तो वो देश चुप बैठेगा? यहाँ पे तो फिर वही न्यूटन थर्ड लॉ तो अप्लाई होगा ही। न्यूटन थर्ड लॉ क्या बोलता है, ये विपरीत रिएक्शन, यानी कि एक जापान था और दूसरा कौन था, दो विपरीत वस्तु होना चाहिए। तो यहाँ हम लोग एक वस्तु मान लेते हैं जापान को और दूसरा किसको मान लेते हैं, अमेरिका को। और यहाँ पे रिएक्शन कब हुआ, जब ये जो है आपको जापान इसको टक्कर देने गया। उन्नीस सात दिसंबर की कहानी है, जब 1941 को जापानी जो बम वर्षकों है ने, बम वर्षकों ने हवाई जो हवाई में पर्ल हार, हार्बर में अमेरिका के नौ सैनिक अड्डे पर हमला किया था। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। तब जाके अमेरिका ने फिर जापान, इटली, जर्मनी पर युद्ध की घोषणा कर दी थी। ओके, तो ये धुरी राष्ट्र और मित्र राष्ट्र के बीच हुआ था, तो इसी बीच ये मतलब ए, अमेरिका है जो उसमें शामिल हुआ था। ओके, और जो अंतिम में जीत हुआ था किनको, अमेरिका जो अमेरिका गुट के थे उन्हीं को सबको जीत हुआ था। ओके, तो चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन क्या है, रेडियो सक्रिय तत्वों का विघटन स्थिरांक यानी कि constant two point three one into ten to the power minus nineteen years है। तो इसका अर्ध आयु काल लगभग है, तो ए बी सी डी है। तो अर्ध आयु काल का जो रेडियो सक्रिय तत्व है उसका फार्मूला होता है, लेकिन उससे पहले ये कांस्टेंट दिया गया है और ये कांस्टेंट यहाँ पे है ना, तो अर्ध टी हाफ होता है, टी यानी कि इसका अर्ध आयु यानी कि हाफ होता है ना, इसका जो फार्मूला होता है ये निकाला गया है zero point six three nine divided by K, जो यहाँ पे आपको दिख रहा है। ओके, तो ये आपको दिख रहा है, तो के यहाँ पे क्या है, के यहाँ पे दिया गया है, तो के का वैल्यू पुट कीजिएगा, उसके बाद इजीली यहाँ पे प्राप्त हो जाएगा कितना, देखिए three into ten to the power eighteen वर्ष हो जाएगा। ओके, तो ये, ये आएगा। उसके बाद इसको एटीन में, ये तो आपको यहाँ पे दिख नहीं रहा है कहीं पे ए बी सी डी में, तो इसको फिर से सेकेंड फॉर्मेट में आपको चेंज किए कि ten to the power nineteen है, तो इसको एटीन में करेंगे three into ten to the power eighteen वर्ष आ जाएगा, जो कि कहाँ पे आपको दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी में हो, हो गया। तो ये आज का इतना ही रहने देते हैं। तो देखिए ऐसे ही 20-20 मिनट का 15-15 मिनट का क्वेश्चन हम करवाएंगे प्रैक्टिस सेट में, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि उतना ही पढ़िए जितना दिमाग में जा सके, और केवल आके आंसर नहीं देखना है, उसको एकदम बेसिक से एडवांस तक देखना है। इससे ये देखना है कि क्या आगे क्वेश्चन बन सकती है, ओके, या बन सकता है। तो ध्यान रखिएगा ये चीज़। अगर कोई डाउट है तो वो हमें कमेंट बॉक्स में पूछिए, और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए जाके, तो जो भी इन्फॉर्मेशन होगा वो आप तक हम सबसे पहले पहुंचाने का काम करेंगे। ओके, और जो भी अपडेट आते रहेगा, जो इसका ऑफिशियल वेबसाइट है C S B C Bihar police का, वहाँ पे सबसे पहले आएगा। आप फेक और अफवाह के न्यूज़ में नहीं पड़ना है और उस पर अप, मतलब अपडेट रहना है। जो भी न्यूज़ आएगा सबसे पहले वही आएगा, उसके बाद ही यूट्यूब हम हो या कोई हो, उसके बाद ही सभी यूट्यूब पे लाते हैं। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।